कि वेल्कम एब्रिवन माई सर्थ पंकर जैदाव आपके पिश्यूरियूम चैनल मेडिकल सेन में एक बार फिर से ने वीडियो के साथ मैं स्वागत करता हूं जो कि है नर्सिंग प्रोसेस नर्सिंग प्रोसेस क्या होता है क्या क्या इसके अंदर टोपिक होते है कैसे-कैसे तैप्स होते हैं सबसे बघ्य生 कि ये किसने सर जील ओरियांड निए ठीक है जील ओरियांड़ नाम का एक साइन्टिश था जिसने इसकी खोज खोज की थी, 1908 के अंदर, 1958 के अंदर इसकी खोज की थी, इसके definition बताऊं मैं, तो definition इस दा, सर दीटीज दा, scientific design, scientific design for the nurses, for the nurses to give the effective care, यानि, effective care देने के लिए, जो nursing care होगी है, ये nursing plan होता है, वो provide करने के लिए, जो इस प्रोपर तरी के से design होता है, that is, used for by the nurses to give the effective care to the patient, ठीक है, तो this is the systematic steps होता है, कैसे कैसे होता है, क्या क्योंता होता होता है, आगे अपन पढ़ेगे, तो nursing process बस खाली होता है, इसके definition होता है, देर उसके पार में सर, इसकी types क्या होता है, तरस में क्या क्या होता है, तो सर ये में जिए, five steps क्या है, तो सर ये में जिए, five steps क्या है, देर आर five steps, what are the five steps, these are following, first one which is assessment, ठीक है, assessment, the second one which is, सर, diagnosis, ठीक है, diagnosis, then third one which is planning, ठीक है, planning, the fourth one which is implementation, and the fifth one which is evaluation, नाम से ही लगबभन सारा समझी में आ विया होगा, ये एक systematic process होता है, जिसके अंदर, जिसके अंदर क्या होता है, गी assessment होता है, diagnosis ह होता है, planning होता है, implementation होता है, and evaluation होती है, assessment के अंदर पहला process होता है, then उसके बार में उसको diagnose किए दाता है, इसके बाद में प्लाणिंग होती है, फिली इंप्रिमेंट शुना तर फिली वैल्योजन रती है, आपको निसकी डिटेल में पढ़ेंगे, किये कैसे कैसे के इसके जाते हैं, तो सबसे पहले उठाते हैं, असेस्मेंट, कि वाट इस दा असेस्मेंट दूरिंग दा नर्सिंग process और वाट इस करेंवे झालियो नर्सों यू झालिटे ऴज्ग दूरिख नर्स तो इसके डिए फैस्स्ट परिंग कर मिलेव पाद लातनए हैं, असेस्मेंट प्रिस्ट क्रिव भुष्द, कि इस दूरिख वेहे इसकी गया हैं, इस्वेट वाध दूरिर्यों कर बाद रव इसके हिस्ट्री के बारे में प्रसमुस के पेशन की हिस्ट्री के बारे में all that kind of information we have to get by the assessment so assessment is the first and very important जो process होता है, जो first step होता है तो वो बड़ा ही यूज के लाता है सबसे पहले assessment यानि कोई भी आदमी आता है, कोई भी patient आता है आप किसी पे बारी के बारे है, OPD के बारे then you will ask about that patient what is the history, what are the disease condition, what are the kind of science symptoms you are feeling right now about the disease condition, about your family so all that type of data which is taken by the healthcare provider that is known as assessment then assessment we chart रहे होता है कैसे कैसे इसको यूज किया जाता है पहले जूज की indication यानि ये कब-कब यूज किया जाता है तक ये सबसे पहले साब admission तर discharge होता है तब भी कैया जाता है तो भी तो भी उसके इसितनी तो इस सारे क्यों पर पे पिएस्मेंट होता है तरिफ पीछ Wr zie意 में पिए चला जाता है ही क्यों से क्यों से थैप काउस्मेंट haben तो भी काउस दिखाने जाता है तो भी क्यों से इसन पहूंद seventi ie कोई सॉत थाइं फ़ाई सारे यह क्या होता है जब कोई पेशेंट फिर्स्ट टाइम आते हैं ठीक है फिर्स्ट टाइम पेशेंट केम देखो टेकन वह फिर्स्ट टाइम पेशेंट केम टुदा अमर्जेंशी डिपार्टमेंट या फिर ओपीड या फिर तभी भी कहीं भी जो डिपार्टमेंट फिर कुझा इनीशियल एसस्मेंगों hopering का सीध की अंधाती मेंटेन रखा जाता है और गोड के अंदर एडिमीड के प्रोशेस के टाइम पर जितनी भी डाठा कलेक्ट किया जाता है वाल डाठा कम ऐंदर दूरीन दशचेवर के ताइस ने तरोफिटिक फोकस होता है यहने कि इनफोकस, फोकस का मतलब क्या होता है कि एक पर्टिकुलर डिजीज कंडिशन के बारे में पुछा दाता है यानि कि मानने के चलिए अगर किसी को कार्डिक प्रोग्लम आ रही है तो वो कार्डिक प्रोग्लम को पर फोकस करवाएगा यानि के पर्टिकूलर ओरे डिजीज ठीक है पर्टिकुलर ओरे डिजीज ड Gesch एसके लावा फोर्थ अग्य चीज शाइकोलोजीकल पीयस वाई क्लोजीकल इसके अंदर क्या होता है कि सर्व इसके अंदर Mindedly Male इस ओरेंटिल दिस ओरींटिल ठीक है यह यह पिर ConFUSE arta होना जाता है उस टाइम के तो कुसरा लेना क्लेके दाता है by the healthcare provider that is known as psychological assessment thermos के बाद में सर्फ कौन से कौन सीश्के सोर्सीज होता है ठीक है सोर्सीजे पहले कि सब कौन-कौन इसके टाइप आप है टाइप के अंतर बही बही देखो क्वोन सोर्स के दर तो मिलनी क्या होता है देखो सोर्स के अंतर या तो या तो भी है उनि ? कि पर बुब्लम हो यह और देज का प्राइम रिषॉर्श की साथ में उसको बताते है कि इस की इस से सीयल डिशेन आइई हैं या फिर बोल रिषानीन को बोल भाता तो साइड में जो उसके रिलेटिव आते हैं that type of the data is known as क्या सेकेंडरी और बाग किसके लिए टाइप सब्सक्राइब डाटा के अंदर दोत रहके होता है first one which is subjective data subjective data क्या होता है subjective data is that data which is taken by the यानिकि taken by the self जो patient होता है जो भी होता है जो disease condition के वज़े से prevail है उसके अंदर तो वो जो बताता है that is subjective data and objective data is like the vote मैं आपको लिखे भी बता जेता हूँ क्या होता है कि subjective data subjective data क्या मतलब क्या होता है subjective data का उसलब ही होता है कि जो subject दे रहा है यानि उसके अंतर जो disease condition हो रही ही है, जो आदमी दे रहा है, कि सर मेरे pain हो रहा है, मेरे यहां से बार 3 दिन तक स्वय नहीं था, जो भी उसको disease condition बदाता है, that is subjective data, and objective data गो data होता है, that is given by the, taken by the instrument बगेरा, या फिर health care provider, यानि कि जो किसी का temperature लिया, तो वो objective data होता है, बीपी ना इस टाइप ओ, objective data, बाकी इसके लावा source मैंने बता गी, आपको primary, secondary source होता है, then इसके बाद में, कैसे-कैसे tools use कि रहते है, tools of the data collection, data collection के कौन से-कौन से tools होता है, जिसके दोर आपको data collect कर सकता है, तो सबसे पहले जो data collect करने के लोता है, that is interview, interview में दर क्या होता है, interview, then रुट second number पे, laboratory investigation, laboratory investigation, then third one, which is, laboratory investigation होते है, then third one, which is, physical examination, ठीक है, physical examination होता है, अब main topic सुरू हो रहा है, जिसके दर सी questions बोचे जाते है, main topics तो, subjective data क्या होता है, आपको data दे जाते हैं, subjective objective जो questions यहां से आते हैं, या इसके लावा, interview, interview, देखो interview याने की, क्या होता है, interview दो तरहा होता है, एक तो तरहा होता है, एक तरहा होता है, एक तरहा होता है, unstructured interview, अगर, कोई भी patient आपके पास में आता है, उसके लिए, particular सी पहले से ही, उसके लिए questions बना के रखते हैं, अपने पास में, कि देखो वो आएगा, तो मैं उसके पांट-साथ questions ऐसे है, ये disease condition है, और मैं उसके पूछूँगा, तो वो क्या होता है, structure होता है, उसके पास में proper plan होता है, blueprint होता है, that, blueprint by that, for that patient, that is known as, क्या structure interview, और unstructured interview क्या होता है, कि अचानक से कोई patient आया, और अचानक से ही, जो उससे related, at the sport, जो भी questions पूछे जाते है without any pre-plant, that is known as unstructured interview, दर उसके पाद होता है, laboratory investigation, laboratory investigation का मतलब अस्खाली ही होता है, कि जो laboratory के दुवरा, जो भी CBC वगरा होगे ही हो, MRI, CT scan वगरा, जितले भी जो data होता है, that is the laboratory investigation होता है, most confirmative data होता है, question यहां से आता है, most confirmative data क्या होता है, सब laboratory investigations होती है, दर उसके पाद होता है, physical examination, physical examination कितने तरह होता है, यह बढ़ते है, यह जो कि कोर्शिच बहुँ जाला पूछे जाते है, तो उठाते है, physical examination, यह था subjective, objective, यह topics बड़े छोटे हैं, but important है, sometimes confused होता है, तो आप अच्छे से सब्सक्राइक होता है, दर इसके पाद में होता है, physical examination, अब physical examination कितने तरह होता देखो, सबसे पहले किया जाता है, inspection, थीक है, inspection, palpitation, थीक है, दैनर उसके बाद में percussion, percussion किया जाता है, दैनर उसके बाद में, masculination, थीक है, यह process होता है, normally, ठीक है, दर उसके बाद में इंस्पेक्शन हो गया, पाल्पिटेशन हो गया, परिकर्शन हो गया, अस्कर्टेशन हो गया अगर एबडोमेनल एग्जामिनेशन की बाद बताओ मैं आपको, ठीक है? ऑबेडोमेनल एक्जामिनेशन memory डवट जो प्रोशीजर होता है क्योशन यह से पूछ लिया गया है कि एड्वट एग्जामिनेशन की प्राइरिटी क्या होती है तो आप लिए सब से पैले इंस्पेक्शन ही आएगा इंस्पेक्शन देन उसके बाद मैं ऑस्कटेशन देन उ यह होता है अगर नॉर्मली अगर आपसे कुछ आ जाता है तो यह प्रोसिजर होता है और अगर डियूरिंग दा अब इसके पाद में आपको बदाता हूं कि कुछ पोजिस्ट बदाता हूं अब वह पोजिस्ट बहुत जाता होगी पर मैं आपको नॉर्मली बता है आपको लिखते जाना जो फिजिकल एग्जामिनस के अंदर help करवाती है जैसे सबसे पहले क्या होता है इसका फॉपीन पोजिस्ट के पाद में करवाने के लिए helpful होता है प्लस में abdominal examination करवाते हैं, लेकिन इसके second priority होती है, ठीक है, अब first priority करते हो, मैं आगी जा की बता हम हो, ठीक है, तो आप लिखते जाना बड़ी आसान है, सबसे पहले क्या होगा, supine position जिसके लेट जाएगा, और जिसके अंदर head to toe examination के अंदर helpful होती है, then उसके बाद में second number के आता है, क्या sitting position, यानि कि patient chair पर बठा दिया जाएगा, तो उसके अंदर अपन क्या-क्या examine करते हैं, तो उसके अंदर अपन head or neck, और गला और chest वगरा का examination करवा सकता है, या फिर जो expansion होता है, कि इसका buttocks का, उसका भी अपन examination करवाते है at sitting position, then उसके उल्टा लेट जाता है, उल्टा लेट लेट लेपे क्या-क्या check क्या-क्या check क्या जा सकता है, that is sir, जो उसका musculo-skeletal examination क्या जाता है, वो prone position क्या जाता है, plus hip fracture अगरा तो नहीं हो रहा है, उसके अदर क्या जाता है, then उसके बाद मुती is squatting position, squatting position आपने देखा हुआ जो जै जाता है, then उसके बाद में आती है trendleburg position, trendleburg position हमेचा pelvic examination के ऑचीया, then उसके बाद माती है, क्या trendleburg position, जो पैर का end होता है, उसको elevate कर दे जाता है, or head and को निचे कर दे जाता है, वो ते trendleburg position, ठीक है, then उसके बाद म Хोता है पोजिशन्ता, रास्फॉल्स रिक्ममेंट पोजिशन् यह थेमिनि इसे का णियाता है amdala. जरता है близly. संट इकार 50 वार्टि इसके लावा बॉल में बैस्टित वेआ ठीक है चिक दर्श न उसके बाद में होता है साथ राइट लेटर पोजिशन होती है यहिstäर में लेटोरीनोह रफ लसपी अर्वा पयां जो पक्छ वहाव सोना होगा वो पोजीशन पीसे लिए फिर शिग्मोलीडोस्टॉपी के लिए यूज की जाती है उर लिटोट्रामीक पोजिशन के लिए वह तीय पैरिणीर एजामनेशन के लिए अधर थी तो आप इस वीडियो को फुदिधी प्रीवेस करें देख लेने अगर केसी भी पोजिशन में आपको भूल पे हो य अभी रेटिट इसते हैं ठीक है तो इंस्पेक्शन के अंदर सब से पहले उठाथे हैं एक वह इंस्पेक्शन के नाम से पता चल रहा है वह प्रोसेजर जिसके दुआरा अब जैसे यूज to examine the any cavity or body such as examine the cavities or body by any instrument या इसके कोई भी instrument के दौरा examine करना जैसे कि सर Laryngoscope हो गया Proptoscope Proptoscope हो गया proptoscope हो गया या फिर कोई और instrument के दौरा examine करना proktoscope यानि कि एक्टला के एक्जामनिशन करना, lalingoscope गले के एक्जामनिशन करना, otoscope होता है कान के एक्जामनिशन करवानी के लिए, तो the instrument which is used by the examination of cavities or something else related to our body, that is known as inspection, inspection की तोरा कहता है, जैसे अगर skellerा का है, यानि कि अगर skellerा के बात होता हुए, तो кिंदर से exact about yellow color, yellow color की यह क्यूंत होता है, तो smoобщ के अंदर होती है, सबकर joint dust के होती है, early sign पाए जाता है, अगर किसी patient को joint dust हो रहाय है, युक्का छॉष फीकि ररी निगे रहा है, यह क्या होती है, yellow color के होती है, दर उसके बाद में पीजर्स चैस्ट होती है, यानि कि जो पीजर्स चैस्ट होती है, आगे तर वाइटमिन D deficiency के वज़े सुझाती है, स्टर्रम की ओवर ग्रोथ हो जाती है, और एक लाइन होती है, इस ब्यू लाइन, ठीक है, ब्यू लाइन का मतलब क्या होता है, ब्यू ला यानि कि पालपीटेशन क्या होता है, और कैसे इसको क्याता है, इसके अंदर अपुर पीज़ेंट को touch नहीं करते है, खालें libre की इंस्ट्रुमेट के दूर के आजय मिर लाइन, दर ऐसके नंगल पयाता है, पालपीटेशन क्या होता है, मैं पालपीटेशन के अंदे सबसे इसके दोरा इसके ब्चाइवता है जो यह जाता है जो भी करें जाता है। पर अब लिया जाता है टीप पर दोरा लिया जाता है चब्सकर बाहिके जाता है। जो पालप्रिशन तो दड़ता है दौट सरफेसी उसज़ क्या आलब使ल पालप्रिशन और मिल्ड jsश के बादuter है दिखो, पाल कीके थीटिशन भी दो तरह होता है, ठीक है यह वार Tea Sheeter के अंदर भी help करवाता है कि क्यों थीशू टैर्गर को जांच करने के अंदर भी इसकी help करवाता है Tea Sheeter कर गर का मतलत क्या होता है, जैसे 6 में से चुटा बच्चा है ऐसके अदर टीसे चेहर अरली साइज नो पाई आगतों हो इसए पशल्स से या आ जाते है तो सब से पहले करें ऑर ना इस इस पुलता है सब्छाइज क्या होता है लाइट और दीप इसका होता है लाइट और लाइट का बता है?」 तुक्षीilli ठीड होता है शुर्डीट सब्सक्राइबール पॉरपर ब्रेंट के लिए कि लिए रीवर शुर्ण ज़ाती हैं लीवर सीरोसिज या फिर एनलार्जमेंट हो जाथन लीवर का उसके लिए चेक करने लिए ठीक है क्या बीड तो इस इस अब मेरी अब जैसे मानेगे चलिए किसी भी पेशन्ट के अगर पाल्पिटेशन में पेड़ हो रहे हैं तो नर्सी प्राइट ही रहेगी कि आपको उसक लिए चांग कि प्रकेशन लिखते जाना आजना शान सा है छोटा सा टूपिक है पर लुदासा इंट्रसटीव साहए और कॉशन आत्पेस में बहुत जाए तो सबसे पहले परकेसन के परकेशन से टीप लिए फिंगर्स के दोरा चाहतर दाता है बाया और प्लस में सा रिफ बोडी, फ्लूड वगेरा चैक के रहता है ठीक है किसके दोरा परकस्न के दोरा आपने देखा होगा बहुत सारे हेल्थ केर प्रोड़र वगेरा डॉक्टर वगेरा होते जो उसके नतर एक हमर से लिए रखते है ठीक है अपरें से लिए पी लंक्सी साूंड है आपने टयर्भ गार परकस्न के दोरा की आदते है अगर है आपने चाह्या जे चल्ट है सिर्टाकर विटाइव आपने लंगरोडे सॉक्ता प्रशमा कि अजलिख हो इस की जो वह जेका Setting हम आपर में इसके बाद होकर रहा है इसके बाद इने अब घंपनिक सांडा विद्ट एम जब जादा एक राव के बिचन आती है जब जादा कई जो चाहिए धन तब इसे कि अड़ी आथी चलो साओन में जो टिंगली नुठा यह उती है जिसके सना अगी कहती है जिसके पह्लो मिकाहिए है उसके लूक इज सांद आने लागने सांद लाहित है जैने इसके कवा हैं सब्सक्राइबग क рок इसके ऐखावर कफ़िडर संदता compress स ψय सकतित है किसे की संघ को अब ऑआ तो कोई अंदर से हाड जो अप्जेक्ट है तो भी ई याद अनना normal sound होती है कि इसकी heart, इसकी lungs की, that is resonance, hyper resonance, FIC मां उतर होती है, tympanic, या फिर drum light, that is hollow cavity के अंदर, dull, कोई float बगरा है उस cavity के अंदर, और float बगरा, flat आती है कोई पी bonny prominence है, उसके अपर ये किया दा, तो this is all about the percussion के बारे में, अब आफ्री का जो इसका topic है, that is ascultation क्या हो देखो, ascultation क्या से क्या दाता है, वाया, scythoscope के द्वारा क्या दाता है, वाया, scythoscope के द्वारा क्या दाता है, अब देखो, scythoscope की जो खोज गी थी, वो थी, रेने में की थी, 1816 गे अंदर, ठीक है, अच्छा, इसके ear piece होता है, ear piece होता है, by neural होती है, ये ठीक है, by neural होता U-shape का ठीक है और बारकिए इसके लावा जो tube होती है Pvc से तो बनती है Take a Pvc से दो बनती है 30 से 45 cm की होती है ठीक है 30 से 45 cm होती है PVC से बनती है 30 से 45 cm होती है 2 इसके piece होती है किसके ? How about first? यानिक में जो और earpiece होती है यह फ्रनार होता है earpiece नहीं, bell और दुछ नब हमग डायफरांग, ठीक है डायफरांग बता है, डायफरांग जो bell का side का होता है that is mainly किसके लिए यूज की जातीए है, जो low pitch sound आतीए है यानि ही एक बहुत कम sound आतीए है, low pitch sound के अंदर सबसे पहले कों सी sound आएगी low pitch sound के इंदर जो सब से पहले sound आती है that is जैसे fittle hurt sound होती है बहुत कम सुनाई देती है या फिर मर्मर उगदा hurt थीक है मर्मर उगदा hurt के लिए भी इसी के लिए जिमेला होती है डाने प्रोन डायफर्म होती है ये high pitch को उगदाती है बागी कुछ sounds होती है, जो आगे की तरफ एक पूरा membranes होता है, that is diaphragm, और जो पीछरी तरफ एक शेट है, that is bell, और यह इसके बारे में बताता है. बागी कुछ sounds होती है, जोसकर ने दोरा प्यफों को सुनी जाएगी, while diaphragm जाण। एक शार के दोरा, that is, सबसे परफरों के तरफ इसके दोरा, that is, सबसे परफ़ल होता है, carotid के तरफ, नहीं, सबसे परह बाओल साउंड होता है. बहुर ऑल सांड़ को कैसी सांड आती है बाँसांड के अंधर सबसे प्रहले सब्सक्राइल सबस्क्राइल करें गडिली सांड आए इसके लिए कि निए होगे दो बाती है और कि चंद पाधिये और जो के इन्द राथे शंटी गल्री का आती है इस नहीं को अपी था देने को गिए निक भंब शक्रायब को पाधिया तो यह बादा यार रखना जो छोटी मोटी बाते हैं तो इसके बारे में असकल्टेक्शन के बारे में अब इसके बारे में एक टोपिक और अच्छोटा साथ है तो पिर्फ मुद्ध को पैसे को पड़ की लिए परे ह regulatory को शनले हैंぎ ऐसके हमादा है पर किसी के बारे मारे में और इसके पूर कशनले हो सहते है Pork 오ips पाइण से पाइजन गाने के लिए जो कोशिंट बहुद-बर उचा जाता है तो कोन से मेथर जाता है, तो ओलॉफेक्षर ह्योज ग्या जाता है 2nd, personal hygiene, को चेक रहे लेगे, किसी के समेल आ रही है नहीं हरे परसनल hygiene भी सीधर रहे है 3rd one which is, halitosis, halitosis के अंदर का होता है कि जो मुँसे गंदी समेल आती है उसको halitosis का जाता है, medical term के अंदर तो halitosis के दूभी चेक के अदर है, olfaction method के द्वारा बाकि एक उतर Non Invasive Breath Test, जो होता है, एमोनिया के अंदर के अधराता है, हाइलो पैक्टिर, पाइलोरी नाम पर एक बैक्टिरा पैदाता है, पेट के अधर, स्टर्मक अंदर, जो पैप्टेकल सरकोज कर देता है, और उसके दोरा, उसके दोरा, उसके दोरा, उसके दोरा, उसके दोरा, उसके दोरा, एमोनिया के स्मेल आने लग जाती है, मुह से, जो किसके दोरा बताता है, ओल्फेक्शन के दोरा ही बताता है, बागे एक keto, fruity smell की smell आती ही, जैसे keto acid उसके जोगते है, तो उसके अंदर क्या होता है, और एक तेसे एक test होन होता है, that is hydrogen test होता है, hydrogen जो सुम ने के लियो क्ता है that is due to the kis-ke-lip किस द्वार क्याता है hydrogen breath test जिसे कहता है वो cargo-hydred metabolism क्या चैक करने के लिए अर्युज क्याता है अब पढ़ते है अब उन्ने यह था अभी तर का जाग से था फीजिगल एकजामिशन असस्मेंट प्रोब्लम होती है और प्रोब्लम होती है आइड़ीफाइट एक्चुल प्रोग्रम आइड़ीफाइट इसके अंदर ओल्ड गोल सेट के रदेगान और सेट ठीक है यह सेट कर दिया तरह सके बाद पर डाइगोर्सिसे प्रोग्री फोल्दीश सेट फोल और गोल बहुते हों जो प्लाणिब ये बास को उसके बाध मेरा या । फीलिओ किसके लिए पासे होत mujer से पासे हुआ देद्ट वारी और हों य८र्टा ट्राय समय हुआ किस मेरे पासे ह Works जो है सट की जो मेरेकर गरती है है आब नीड कास इनेटफाइभ घए इसके द्वारा नीड होती है सब मेरे ठहु उट है मास बहुत तरहरे मेरे सोख को थीडार यो मैस ब दो किन अंद वाटर और ओक्सिजन गोगी है एक ये ये यूज की जाते है दर सैकीन नम्बर फे सर्सकेलाबब सेस्टी एन सिक्योरेटी थिक सेस्टी और वॉलगएंगने नेस ठीक है और फॉर्थ वन वीच इस चैक एस्टीब तो किसके दौरा मैंने बताया आपको यार गना ले लेना को दिकतनी है यह है इसकी प्रिटिम मैंस लोग थोरी की साब से जो प्लाणिंग अंदर पाया जाती है और उसके बाद में जो आउटकम डिपान करते क्या आटकमानी वाला है क्या पूरी अनरसएक प्रोसेस का धेट इस मेरी डिपया अ कहीं होता है तो की सब्सक्राइब फेज को ऊपर होता है, वर्गिं फेज के उपर पाया जाता है ना कि ए वर्गिं फेज का मतलब क्या case का मतलब होता है जितने सब्सक्र JENगो, उसके उपर work कर देना जो भी अपने प्लान एक डाइश किया, उसको implement कर देना ठीक है उस disease condition इस जो plan बनाए उसको implement कर देना, उसको apply कर देना, patient को care देना और देर उसके बाद में आख रिकन रहता है evaluation, अब evaluation बताता है effectiveness को, ठीक है, it tell about the effectiveness कि भही आपको evaluate किया जाए कि भही तो आपने implement कर दिया कि भही सही result निकला है, नहीं निकला है, सही है, गलत है, तो वापिस से अगर effectiveness check जाती है, अगर सही हो जाती है, जब तो terminate कर दिया जाता है, ठीक है, termination or revised depend upon the evaluation के उपर, यानि कि अगर patient सही हो चुक है, तो terminate कर दिया ज various types of, जो process होते है, nursing process होते है, that is very much used by our normal hospitals के अंदर, healthcare, institute के अंदर, इसके अंदर, institute के अंदर, तो these are all about the, इसके बारे में nursing process, I hope आपने इस वीडियो यहां तर देखियोगी, और यहां तर देखियोगी और यहां तर देखियोगी ज़रूर करे जाना, अगर आपको कुछ अच आपके मिलते हैं, अपनी नेक्स्ट वीडियो के लिए, तिल देखियोगी सभी भाईयों को, नमस्का।